हेलो स्टूडेंट्स, जय हिंद। This is Rajat Prabhakar, welcome to Kaksha Kendra classes. प्यारे बच्चों, हम लेकर आए हैं बोर्ड प्रिपरेशन सीरीज में एक और लेक्चर जिसमें हम PYQs डिस्कस करने वाले हैं। ये है बेसिक सेट 2023 का 432-1। इसके हम 18 के 18 MCQs इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बहुत आसान है, देखते चलिए। चूंकि बोर्ड प्रिपरेशन सीरीज का है तो कॉन्सेप्ट्स आपको बेसिकली पता ही होंगे, उनको हम ज्यादा डीप में डिस्कस नहीं करेंगे। चलिए, सो सो प्यारे बच्चों, ये है पहला क्वेश्चन 432-1 बेसिक टेस्ट का, जो कि है चैप्टर नंबर 1 से बिलोंग करता हुआ, the HCF of smallest two digit number. सबसे छोटा टू डिजिट नंबर क्या होता है? 10 होता है। And the smallest composite number, सबसे छोटा कंपोजिट नंबर क्या होता है बेटा? 4। इन दोनों का एचसीएफ पूछ रहा है। देखो कितना आसान क्वेश्चन है, जिसको ये नहीं पता कि स्मॉलेस्ट टू डिजिट नंबर क्या होता है और स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या होता है, वो नहीं कर पाएगा। और मैं समझता हूँ क्वेश्चन नंबर, मतलब ये जो पहला क्वेश्चन है सेवेंथ क्लास का क्वेश्चन है। तो देखिए 10 और 4 का एचसीएफ निकाल दीजिएगा। 10 के फैक्टर हो जाएंगे टू इंटू फाइव और 4 के एचसीएफ हो जाए, फैक्टर हो जाएंगे टू इंटू टू। तो फटाफट देखिए ये बन गया पेयर। तो एचसीएफ कितना आ गया बेटा? 2 आ गया। ये प्राइम फैक्टर है, डन। और इसका ऑप्शन नंबर क्या हो गया? ए करेक्ट हो गया। कितना सिंपल था, आया कि नहीं आया मजा? चलिए चलिए प्यारे बच्चों, cbse 2023 के बेसिक का ये क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। लिखा है the value of k for which the pair of linear equation, आपको दो पेयर ऑफ लीनियर इक्वेशन दी गई, एक है x plus y minus four equals to zero and दूसरी है two x plus k y minus eight equals to zero has infinitely many solution. अगर किसी के इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन दिए गए हैं, अंडरस्टूड, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस अगर कहीं पर दिए गए हैं तो इसका मतलब क्या है, क्या कंडीशन रखेंगे आप? इसकी कंपैरिजन कर देंगे a one x plus b one y plus c one equals to zero से, a two x plus b two x b two y plus c c two equals to zero से। तो ए वन की वैल्यू वन, ए टू की वैल्यू टू, बी वन की वैल्यू वन, बी टू की वैल्यू के एंड सी वन की वैल्यू माइनस फोर, सी टू की value minus eight. Okay, understood, clear है कि नहीं ये? अब आप जरा इधर देखिए फटाफट, क्या करेंगे आप? इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन कंडीशन क्या होती है? A one upon a two equals to b one upon b two equals to not equals to c one upon c two. तो अब देखिए a one upon a two कितना आ गया? वन अपॉन टू, या आ गया one upon k not equals to minus four upon minus eight, minus से माइनस कट गया, फोर टू जा एट। तो देखिए ये दोनों कंडीशन क्या आ गई मर्ज करके, ये आ गई k is equals to two, और इन दोनों को मर्ज करोगे तो कितना आ गया? K is not equals to two.
ओके, ऐसे कैसे हो सकता है? के की वैल्यू 2 आ रही है, ये रही 2, ठीक है। तो उसने बोला था द वैल्यू ऑफ के, तो के की वैल्यू आ गई 2। लुक एट here, first और सेकंड रेशियो से के की वैल्यू 2 आ गई। This is the answer. Clear है कि नहीं है? अंडरस्टूड? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। चलिए बच्चों अब हम डिस्कस करते हैं बेसिक का ये प्यारा सा क्वेश्चन, बेसिक cbse 2023 का। Which of the following equation has 2 as a root. देखो इसके दो तरीके हैं, या तो सभी इक्वेशंस के आप रूट निकाल लो और 2 रूट जिसका आएगा वो इक्वेशन वेरीफाई हो गई, लेकिन ये बहुत लेंदी मेथड है। सिंपल मेथड क्या है, 2 को सब्स्टिट्यूट करके देख लो, जिस भी ऑप्शन को सेटिस्फाई कर गया वो आंसर हो गया। ये है बिल्कुल सिंपल सा। पहले ऑप्शन में रख के देखिए आप, 2 का square minus four into two plus five equals to zero, then four minus eight plus five equals to zero, कितना हो गया nine minus eight is equals to zero, यानी 1 is not equals to zero. पहला वाला तो अनसेटिस्फाई हो गया। बी वाला देखिए जरा कितना आ गया, 2 का square plus three into two minus twelve equals to zero, look at here, four plus six minus twelve equals to zero, तो देखिए ten minus twelve minus two is not equals to zero, ये भी अनसेटिस्फाई हो गया। अगला देखिए थर्ड पार्ट देखिए, टू इंटू टू का whole square plus seven into two plus six equals to zero, check करो फोर टू जा एट प्लस सेवन टू जा fourteen plus six equals to zero, ये भी अनसेटिस्फाई है। ओके माइनस सेवन था यहाँ, यस माइनस सेवन था, तो ये आ गया माइनस फोर्टीन, और माइनस फोर्टीन आ गया तो एट और सिक्स कितना हो गया फोर्टीन, फोर्टीन से फोर्टीन कट गया जीरो इक्वल्स टू जीरो, यानी कि इसका सी ऑप्शन हो गया बिल्कुल करेक्ट। अंडरस्टूड? तो जब भी इस तरीके के क्वेश्चन आए कि रूट सेटिस्फाई करेगा कि नहीं करेगा, रूट्स है कि नहीं है इस इक्वेशन का, तो आप सिंपली उस इक्वेशन में इसको सब्स्टिट्यूट करके देख लीजिएगा। I hope समझ में आया होगा। चलिए move to the next question. चलिए बच्चों एपी पर बेस्ड बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन, एक नंबर आपकी झोली में डाल गया। क्या है, इन एन एपी डी की वैल्यू यानी कॉमन डिफरेंस की वैल्यू माइनस फोर है, ए सेवन यानी कि सेवेंथ टर्म दी गई है 4, then the first term पूछ रहा है कितनी होगी, तो आप जानते हैं कितना होता है, A plus six D equals to four, A plus six into minus four equals to four, तो कितना आ गया ए माइनस सिक्स फोर जो twenty four equals to four, A की वैल्यू आ गई बेटा आपके सामने 28, तो फर्स्ट टर्म आ गई 28। Which option is correct? It's D option is correct. कितना मक्खन मफ, मक्खन के माफिक क्वेश्चन था, मेरी जबान भी फिसल गई मक्खन के नाम से, एकदम स्लिप हो गई। चलिए चलिए बच्चों, अब हम कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पर बेस्ड इस क्वेश्चंस को देखते हैं और एक नंबर हम अपनी झोली में डालते हैं। क्या दिया गया है? The distance of point five comma four from the origin. देखिए ओरिजिन से ये रहा कोई पॉइंट फाइव कॉमा फोर, ये रहा ओरिजिन से। तो अब हम फटाफट देख लेते हैं, ठीक है। ओरिजिन से इसकी डिस्टेंस क्या होगी, यानी कि मैं इसको पी पॉइंट मान लूं तो ओपी डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है, X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का होल स्क्वायर। इसके कोऑर्डिनेट जीरो कॉमा जीरो, भैया ओ वाले के हो जाएंगे X one Y one, P वाले के हो जाएंगे एक्स टू वाई टू। तो देखिए कितना आ गया, ये आ गया बेटा फाइव माइनस जीरो का whole square plus four minus zero का होल स्क्वायर। तो ये आ गया कितना, ट्वेंटी फाइव प्लस सिक्सटीन। तो ओपी की वैल्यू कितनी आ गई, इलेवन फोर्टी वन। तो रूट फोर्टी वन इसका आंसर आ गया। चेक करो, बी ऑप्शन is correct. बड़े ही सिंपल से क्वेश्चन, बेसिक टेस्ट हो या स्टैंडर्ड टेस्ट हो, बड़ा एक सिंपल सा लॉजिक है। अगर आपको कॉन्सेप्ट आता है तो कोई भी एमसीक्यूज ऐसा नहीं होगा कि आपसे हो ही ना सॉल्व। चलिए चलिए बच्चों, हम अब अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। क्या दिया गया है, साइन ए की वैल्यू थ्री अपॉन फाइव है, then the value of cot A. देखो इस क्वेश्चन को दो तरीके से कर सकते हो, साइन ए की हेल्प से कोस ए की वैल्यू निकाल लो, तो कोस और साइन को डिवाइड कर दो, कोट आ गया। दूसरा तरीका क्या है, साइन ए की राइट एंगल ट्राइंगल बनाकर थर्ड साइड निकाल लीजिएगा पाइथागोरस थ्योरम से, फिर कोट ए का रेशियो पुट करके उस पर्टिकुलर रेशियोज की मदद से वैल्यू निकाल लो। चॉइस is yours. मैं प्रीफर करूंगा स्मार्ट तरीका। साइन ए की वैल्यू थ्री अपॉन फाइव, तो कोस ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, under root one minus sine square होता है from the first identity of trigonometry. तो ये आ गया कितना, one minus nine upon twenty five, ये आ गया कितना फोर अपॉन फाइव, यानी कोस ए की वैल्यू आ गई फोर अपॉन फाइव। डायरेक्ट समझ में आ रहा होगा, twenty five minus nine sixteen बचा। अब साइन और कोस, तो cos A upon sine A क्या होता है मेरे लाल, होता है कोट ए। कोस ए की वैल्यू फोर अपॉन फाइव एंड इसकी वैल्यू आ गई थ्री अपॉन फाइव, फाइव से फाइव कट गया, आंसर आ गया four upon three. Which option is correct? It's B option is correct. Smart तरीका जितना ज्यादा यूज करोगे आप अपने आप को उतना बेहतर उस टेस्ट पेपर में परफॉर्म कर पाएंगे, ठीक है। चलिए बच्चों, चलिए बच्चों ट्रिग्नोमेट्री पर बेस्ड एक प्यारा सा क्वेश्चन दिया गया है। इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से कर सकते हैं। पहला है इसको साइन कोस में तोड़ लो, दूसरा है हम डायरेक्टली आइडेंटिटी जानते हैं, वन प्लस टेन स्क्वायर ए क्या होता है, वन प्लस कोट स्क्वायर ए क्या होता है। तो आपकी इच्छा है जिससे आप करना चाहे, तो मैं चाहता हूं कि साइन कोस से आपको कराऊं, तो टेन ए को लिख लेंगे sine square upon cos square A, नीचे आ गया वन प्लस, इसको लिख लेंगे cos square A upon sine square A. मेरे बच्चे एलसीएम लोगे तो कितना आ गया ऊपर, ऊपर एलसीएम लोगे तो कितना आ गया, cos square A plus sine square A upon cos square A.
फिर क्या आ गया नीचे, sine square A plus cos square A upon sine square A. अब ध्यान से देखो, इससे कट गया, first second third and fourth, first fourth के साथ यानी साइन स्क्वायर ए और सेकंड थर्ड के साथ यानी कोस स्क्वायर ए, यानी कितना आ गया साइन अपॉन कोस, कितना आ गया टेन स्क्वायर ए। तो ये ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो गया। कितना सिंपल सा क्वेश्चन था, सिंपली साइन कोस में तोड़ा, एलसीएम लिया और उसको लोएस्ट फॉर्म में चेंज किया और आपके सामने आंसर आ गया। Got the point. चलिए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए बच्चों ट्रिग्नोमेट्री पर बेस्ड इस क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं और एक नंबर फटाफट अपनी पॉकेट में डाल लेते हैं। क्या है क्वेश्चन, क्या दिया गया है, two tan thirty upon one minus tan square thirty. सबसे मुद्दे की बात क्या है, टेन थर्टी की वैल्यू, साइन थर्टी की वैल्यू वन अपॉन टू, ठीक है, और उसकी होती है root three upon two, two से टू कट गया, वन अपॉन रूट थ्री होती है, तो two into one upon root three, one minus square है तो कितना आ गया वन अपॉन थ्री। क्लियर है। चलिए आप फटाफट इसको सॉल्व कर लो, सिंप्लीफाई कर लो। सिंप्लीफाई करेंगे तो टू अपॉन रूट थ्री, ये कितना आ गया, थ्री में से वन गया, टू अपॉन थ्री आ गया। आप देखो ध्यान से देखो, टू से टू कट गया तो कितना आ गया है, first second third fourth, first fourth के साथ और ये आ गया सेकंड थर्ड के साथ, रूट थ्री से रूट थ्री टाइम्स कट गया, और रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है चेक कर लो, टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री। समझ में आया कितना सिंपल क्वेश्चन दिया था। तो कुछ कुछ बच्चों ने सोचा होगा कि वैल्यू नहीं आई, वैल्यू के बाद इसने वापस क्या दे दिया, टेन सिक्सटी ही दे दिया। तो कितना डिफिकल्ट टास्क नहीं है, जो वैल्यू आई है उस वैल्यू की सब्सटीट्यूट कर दो, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल जो आया निकल कर। समझ में आया कि नहीं आया? तो सिंपल क्वेश्चन था बिल्कुल एमसीक्यूज। चलिए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट। चलिए प्यारे बच्चों, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस पर बेस्ड बड़ा ही आसान क्वेश्चन दिया गया है। A quadratic polynomial the sum of whose zeros, यानी सम ऑफ the zeros कितना दिया गया minus five and product of the zeros, याद है ना अल्फा और बीटा मानते थे हम, तो क्या हो गई इक्वेशन जल्दी बताओ, पॉलिनोमियल क्या हो जाएगी, x square minus sum of the zeros into x plus product of the zeros, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर माइनस कितना आ गया, minus minus plus five x plus six, ये आंसर आ गया x square plus five x plus six, option number A हो गया है करेक्ट। कितने आसान आसान क्वेश्चंस आ रहे हैं, आपको मजा भी आ रहा होगा पढ़ने में। चलिए चलिए प्यारे बच्चों, पॉलिनोमियल पर बेस्ड इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। क्या दिया गया है, बेसिक क्वेश्चन है ये, the zeros of the polynomial. एक पॉलिनोमियल दी गई है p x equals to three x square plus eleven x minus four. अब देखिए फोर थ्री कितना हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व के ऐसे फैक्टर करो कि माइनस करके इलेवन आ जाए, बहुत ईजी है। ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व और ट्वेल्व में से वन गया कितना बचा इलेवन। तो अब क्या लिख लेंगे इसको, p x equals to Three x square plus twelve minus one x minus four. तो ये आ गया three x square plus twelve x minus x minus four. अब आप क्या करेंगे, थ्री कॉमन ले लेंगे, दिख रहा है थ्री एक्स कॉमन ले लेंगे, बल्कि एक्स प्लस थ्री फोर जा ट्वेल्व, एक्स प्लस फोर आ गया, माइनस वन कॉमन ले लेंगे, कितना आ गया एक्स प्लस फोर। तो इसके फैक्टर क्या आ गए, एक तो आ गया एक्स प्लस फोर और एक आ गया three x minus one. Zeros निकालने के लिए हमने इनको जीरो के इक्वल रख दिया, तो एक्स की वैल्यू आ गई माइनस फोर और इसमें कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू आ गई वन अपॉन थ्री। तो क्या आ गया आंसर, एक वन अपॉन थ्री आ रहा है और एक आ रहा है माइनस फोर। तो one upon three minus four, C option is correct. देखिए कितना सिंपल था ये, क्लास सेवेंथ में बच्चे आप पढ़ते हुए आ रहे थे, कितना इजी क्वेश्चन आपके सामने class 10th में दिया गया है। चलिए चलिए प्यारे बच्चों, स्टेटिस्टिक्स पर बेस्ड ये क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं जो बोर्ड्स में आया हुआ क्वेश्चन है। लिखा है the annual rainfall record 466 days is given in the following table. कह रहा है the difference, difference बताना है अपर लिमिट का किसकी, मॉडल और मिडिल क्लास। देखो मॉडल क्लास का मतलब जिसकी सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी होती है। अब सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी आपको किसकी दिखाई दे रही है, इसकी दिखाई दे रही है। तो यानी कि अपर लिमिट जो हो गई किसकी, मॉडल क्लास की, वो कितनी होगी बेटा, वो हो गई 22। ठीक है, sorry upper limit, upper limit का मतलब ये रही 10 आ गया अपर लिमिट। चलिए आगे क्या कह रहा है, मीडियन क्लास निकालो। अब आपको बताया मीडियन क्लास कैसे निकालते हैं, एन वाई टू करके निकालते हैं। 66 टोटल दिया गया, इसका 2 से डिवाइड कर दो, कितना आ गया 33। अब आपको सी एफ लिखनी पड़ेगी, मैं सी एफ यहाँ लिख देता हूँ। देखो सी एफ कैसे लिखते हैं, 22 ऐसी, 22 में 10 जोड़ो कितना हो गया 32, 32 में 8 जोड़ो कितना आ गया 40। समझ में आ गया? तो 40 किस में लाई करेगा, इस वाली क्लास में लाई करेगा। और इस क्लास की अपर लिमिट क्या है, upper limit of median class क्या है बताओ कितनी है, 30। अब इनका डिफरेंस कहा था, तो 30 में से 10 बचे, कितना बचा 20, और 20 ऑप्शन दिया गया, yes C option is correct. देखिए सभी ने मॉडल क्लास तो समझ ली होगी क्योंकि सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी जो होती है वो मॉडल क्लास की होती है। ठीक है, मीडियन क्लास के लिए आपको सम टोटल जो वैल्यू दी गई होती है उसका एन वाई टू करना पड़ता है, यानी 2 से डिवाइड 33। अभी 33 किस कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी में लाई करता है, 32 तो यहाँ तक आ रहा है, 33 से 40 तक सारे के सारे जो है कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी किस में लाई करेगी, इसमें लाई करेगी, इस रेनफॉल में 20 टू 30 क्लासेस में। और इसकी अपर लिमिट क्या है बेटा, 30 है। दोनों का डिफरेंस निकाल दिया आंसर। समझ में आया कि नहीं आया? एक नंबर पक्के हो गए कि नहीं हो गए? चलिए देखिए बच्चों, बड़ा ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है प्रोबेबिलिटी का। ये कह रहा है PA denotes the probability of an event. तो आप जानते हैं किसी भी इवेंट की प्रोबेबिलिटी या तो जीरो हो सकती है, जीरो से ग्रेटर हो सकती है, वन हो सकती है और वन से लेस देन हो सकती है। यानी कि हमेशा प्रोबेबिलिटी जो होती है किसी भी इवेंट की जीरो और वन के बीच में या फिर जीरो और वन लाई कर सकती है। या तो इवेंट बिल्कुल नहीं होगा तो प्रोबेबिलिटी जीरो हो गई, और इवेंट हंड्रेड परसेंट हुआ तो वन हुई प्रोबेबिलिटी। उनके बीच में हो सकती है कि इवेंट ट्वेंटी परसेंट हुआ, थर्टी परसेंट हुआ। तो इसलिए जो प्रोबेबिलिटी होती है किसी भी इवेंट की वो क्या होती है, उसके बीच में रिलेशन क्या होता है, zero to equals and greater than, one के इक्वल्स टू एंड लेस देन। समझ में आया कि नहीं आया? सिंपल सा क्वेश्चन था, दस सेकंड भी नहीं लग रहे होंगे आपको इन क्वेश्चंस को करने के लिए। मैं मैक्सिमम टाइम आपको बता रहा हूं। चलिए बच्चों अगला डिस्कस करते हैं। चलिए बच्चों सरफेस एंड वॉल्यूम पर बेस्ड बेसिक सा क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। पूछ रहा है total surface area of hemisphere जिसकी रेडियस कितनी दी है, सेवन। देखो टीएसए क्या होता है हेमिस्फीयर का, थ्री पाई आर स्क्वायर, तो आप रख लो three into pi into seven into seven, तो कितना आ गया three into forty nine into pi, तो थ्री से काटो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, टू बचा थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर्टी वन फोर्टी सेवन पाई आ गया answer, one forty seven pi centimetre square. This is the answer. कितना सिंपल सा क्वेश्चन दिया गया है, पाई में ही आंसर दिया गया है, तो पाई की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने की नीड नहीं है। ऐसे ऐसे सिंपल क्वेश्चंस आपको एक नंबर देकर जाएंगे, छोटी सी गलती नंबर खा जाएगा। चलिए चलिए प्यारे बच्चों, आपके सामने दिया गया है एरिया रिलेटेड टू सर्कल का एक क्वेश्चन। कह रहा है the difference of area of minor sector of angle. देखो माइनर सेक्टर ये बना 120 डिग्री का, और कह रहा है and the corresponding major sector, major sector कितना बचा 360 में से ये गए वन ट्वेंटी, टू फोर्टी डिग्री बचा, राइट है ना, यस। आगे, और जिसकी रेडियस कितनी दी है 21 सेंटीमीटर दी गई है। तो सबसे पहले माइनर सेक्टर निकालो, माइनर सेक्टर का एरिया कितना होगा भैया, theta upon three sixty, theta upon three sixty pi r square. देखो पाई आर स्क्वायर तो सेम ही रहना है ना, उसकी वैल्यू तो बाद में रख लेना आप। और, अ, मेजर सेक्टर क्या हो गया, ये हो गया मेजर, मेजर सेक्टर के लिए थीटा की वैल्यू यहाँ पुट कर लो, कितनी आ गई बेटा 120, जीरो से जीरो कट गया, ट्वेल्व वन ट्वेल्व, ट्वेल्व थर्टी सिक्स, यानी कितना आ गया one upon three pi r square. अब मेजर सेक्टर के लिए देखिए क्या आएगा, two forty upon three sixty into pi r square. अरे यही तो फॉर्मूला होता है theta upon three sixty pi r square. Zero से जीरो कट गया, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, उसके बाद टू थ्री जा सिक्स, टू टू जा फोर, कितना आ गया two pi r square upon three. समझ में आया? अब इनका डिफरेंस पूछ रहा है, तो डिफरेंस क्या है आपको पता है, मेजर की वैल्यू ज्यादा आएगी, तो two pi r square upon three में से pi r square upon three minus करो तो कितना बचा वन अपॉन थ्री।
One upon three pi r square बचा, ये तो डिफरेंस होगा। चलिए वन अपॉन थ्री पाई की वैल्यू रखनी है, yes twenty two upon seven रखनी है, और ये आगे twenty one into twenty one, seven three जा ट्वेंटी वन, थ्री से थ्री घट गया, twenty two into twenty one, twenty one one जा twenty one, two carry, twenty one two जा फोर्टी फोर और टू फोर्टी सिक्स, तो फोर सिक्स टू सेंटीमीटर स्क्वायर। बड़ा ही सिंपल सा आंसर था, ठीक है। माइनर की वैल्यू निकाली, मेजर की वैल्यू निकाली, स्मार्ट कैलकुलेशन करी, पाई आर स्क्वायर की वैल्यू नहीं सॉल्व की, डायरेक्ट डिफरेंस कर दिया बड़े में से छोटे को, फिर मैंने वैल्यू सब्स्टिट्यूट करी और आंसर आपके सामने आ गया। I hope आपको ये समझ में आया होगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए प्यारे बच्चों अगला क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। कह रहा है the graph of the pair of linear equations a one x plus b one y equals to c one and a two x plus b two y equals to c two in two variables x and y represent the parallel lines. देखो पैरेलल लाइंस की कंडीशन क्या होती है, हम जानते हैं a one upon a two is equals to b one upon b two is not equals to c one upon c two. ये कंडीशन होती है नो सॉल्यूशंस की, कोई सॉल्यूशंस नहीं आएंगे इसके, तो इसका डी ऑप्शन हो गया बिल्कुल करेक्ट। अंडरस्टूड। चलिए चलिए प्यारे बच्चों एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, टेंजेंट के बेस्ड एक क्वेश्चन है सर्किल का। कह रहा है in the given figure tangent P and PB, देखिए P and PB from external point P to a circle with centre O are inclined to each other, एक दूसरे को इंक्लाइंड की गई है 80 डिग्री पर, ये रहा 80 degree. Then A B O, A B O कहाँ है, ए बी ओ ये वाला एंगल पूछ रहा है, बहुत आसान है, आप जानते हैं मैंने बताया था ये पूरा 90 होता है, पूरा 90 होता है, कि आमने सामने के एंगल जो बनते हैं टेंजेंट के जरिए उनका सम 180 होता है, तो कुल मिलाकर ये आ गया आपका 100 डिग्री। क्यों होता है? क्योंकि ए ओ बी पी एक क्वाड्रिलेटरल बन गया, ये पूरा 90 होता है, ये पूरा 90 होता है, तो जब आप angle sum property of quadrilateral लगाएंगे तो ओ की वैल्यू आ जाएगी 100, ठीक है। या फिर आमने सामने के एंगल का सम, बड़ा सिंपल सा लॉजिक याद रखिएगा, 180 होता है, तो इससे आपके सामने एंगल ओ की वैल्यू कितनी आ गई, 100 डिग्री। अब उसके बाद आपको पता है ये एक ट्रायंगल बनना है जिसमें ये दोनों साइड इक्वल है, क्योंकि ये क्या है, रेडियस है। अगर ये 100 है तो ये x, ये x कितना आ गया बेटा बताओ, एंगल सम प्रॉपर्टी से x plus x equals to one eighty, तो कितना आ गया two x equals to eighty, then x की वैल्यू आ गई बेटा 40 डिग्री। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, ए ऑप्शन is correct. समझ में आया कि नहीं आया? ये बन गया आइसोस्केलस ट्रायंगल, तो आमने सामने के एंगल का सम क्या होगा, सॉरी आमने सामने के एंगल इक्वल होते हैं, opposite to equal sides angles are also equal, ठीक है। चलिए I hope आपको ये समझ में आया होगा प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। चलिए बच्चों सर्किल का ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन दिया गया, a line intersecting a circle in two distinct point, दो डिस्टिंक्ट पॉइंट पर कट कर रही है लाइन, एक लाइन, तो वो सेकेंट है, कॉर्ड है, डायामीटर है या टेंजेंट है। भैया दो पॉइंट पर डिस्टिंक्ट पॉइंट पर कट कर रही है एक लाइन, ठीक है, तो क्या है वो बताओ, सेकंड है।
अंडरस्टूड? सेकंड है क्योंकि लाइन दो पॉइंट पर कट करके जा रही है, एक पॉइंट पर कट करके जाती है तो उसे क्या बोलते हैं? टेंजेंट बोलते हैं। दो पॉइंट पर एक लाइन कट करके जा रही है तो उसे क्या बोलते हैं? सेकंट बोलते हैं। समझ में आया कि नहीं आया? ये आपने सबसे शुरू में ही पढ़ा होगा सर्किल चैप्टर में बच्चों, ठीक है। चलिए चलिए प्यारे बच्चों, एप्लीकेशन ऑफ ट्रिग्नोमेट्री का ये लास्ट क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। क्या दिया गया? A pole is 6 metre high, pole जो है 6 मीटर हाइट का है। चलिए बच्चों, 6 मीटर हाइट का पोल है जिसकी शेडो कितनी है? 2√3 मीटर दी गई है on the ground. Then the sun's elevation, sun's का एलिवेशन यानी ये थीटा पूछ रहा है ये वाला। कितना इजी है भैया, क्या है? थीटा का अपोजिट क्या हो गया? परपेंडिकुलर, ये हो गया बेस। हम जानते हैं पंडित भोला प्रसाद हर हर भोले, तो पी अपॉन बी किसमें होता है? टेन में। तो tan theta equals to P upon B, P की वैल्यू 6, बी की वैल्यू 2√3, 2 से कट गया 2 3 6। अब 3 से रूट थ्री काटो, कितनी बार कट गया? ये कट गया रूट थ्री बार, रूट थ्री से थ्री, रूट थ्री बार कट जाता नहीं कट जाता? अब टेन थीटा में रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है जल्दी बता दो? टेन सिक्सटी डिग्री की होती है। तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई? 60 डिग्री। कितना सिंपल क्वेश्चन दिया गया था। I hope प्यारे बच्चों सारे के सारे क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। इसी तरीके की वीडियोस के लिए जुड़े रहिए हमारे यूट्यूब चैनल Kaksha Kendra के साथ। Thank you very much for connecting with Kaksha Kendra. जय हिंद।